राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, यूजीसी नेट, स्टेट सेट और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। पहला बहुविकल्पी प्रश्न है, फ्रेडरिक्स का कृषि का औद्योगिक मॉडल आधारित है। इसके विकल्प हैं, पहला है विकास प्रशासन उपागम पर, दूसरा है शास्त्रीय उपागम पर, तीसरा है पारिस्थितिकी उपागम पर, चौथा है संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम पर। फ्रेडरिक्स का कृषि का औद्योगिक मॉडल स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म अप्रोच पर आधारित है। यहाँ पर विकल्प ग सही उत्तर है। यह प्रश्न लोक प्रशासन से संबंधित है। दूसरा प्रश्न है, संघर्ष के समाधान के लिए मैरी पार्कर फॉलेट ने कौन सी विधि नहीं बताई है? इसके विकल्प हैं प्रभुत्व, समझौता, एकीकरण, युद्ध। एमपी फॉलेट ने संघर्ष के समाधान के लिए जो विधियां बताई हैं उनमें डोमिनेंस यानी कि प्रभुत्व, कॉम्प्रोमाइज यानी कि समझौता और इंटीग्रेशन एकीकरण शामिल हैं, उसमें युद्ध शामिल नहीं है। यानी कि एमपी फॉलेट ने कहा कि संघर्ष के समाधान के लिए हमें प्रभुत्व, समझौता और एकीकरण की विधि को अपनाना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, किसने कहा कि नेतृत्व एक वृत्ताकार घूमने वाली क्रिया है? इसके विकल्प हैं Chester Barnard, Mary Parker Follett, Simon, Henri Fayol. इसका सही उत्तर है एमपी फॉलेट। एमपी फॉलेट के अनुसार यानी मैरी पार्कर फॉलेट के अनुसार लीडरशिप एक सर्कुलर एक्शन है, यानी कि एक वृत्ताकार घूमने वाली क्रिया है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, नेतृत्व में प्रबंधकीय ग्रिड की विचारधारा के प्रतिपादक हैं, यानी कि लीडरशिप में मैनेजेरियल ग्रिड का कॉन्सेप्ट किसने दिया? इसके विकल्प हैं Kurt Lewin, Fiedler, Black and Moulton, Chester Barnard. लोक प्रबंधन में जब हम लीडरशिप की बात करते हैं तो उसमें प्रबंधकीय ग्रिड यानी कि मैनेजरियल ग्रिड की विचारधारा का प्रतिपादन ब्लैक एंड माउंटन द्वारा किया गया है। यहाँ पर विकल्प ग सही उत्तर है। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आयोग ने केंद्र और राज्यों के बीच संघर्ष के समाधान हेतु संविधान के अनुच्छेद दो के अंतर्गत अंतर्राज्य परिषद का गठन करने की सिफारिश की थी? इसके विकल्प हैं प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग, दूसरा है सरकारिया आयोग, तीसरा है पुंछिया आयोग, चौथा है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग।
अनुच्छेद दो के अंतर्गत अंतर्राज्य यानी कि इंटर स्टेट काउंसिल का गठन करने की सिफारिश वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में गठित सरकारिया आयोग के द्वारा की गई थी। यहाँ पर विकल्प ख, सरकारिया आयोग सही उत्तर है। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र राज्य संबंधों के लिए आर एस सरकारिया यानी कि रणजीत सिंह सरकारिया की अध्यक्षता में सरकारिया आयोग का गठन किया गया था, जिसने अनुच्छेद दो के अंतर्गत इंटर स्टेट काउंसिल के गठन की सिफारिश की थी। भारत में वर्ष 1990 में पहली बार अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी। इसने वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में अपनी रिपोर्ट दी थी। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे उसके कार्यकाल के संबंध में संवैधानिक सुरक्षा उपाय प्राप्त नहीं है? यानी कि हमें बताना है इन चार में से किसे संवैधानिक सुरक्षा उपाय प्राप्त नहीं है। इसके विकल्प हैं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, दूसरा है मुख्य चुनाव आयुक्त, तीसरे है प्रधानमंत्री, चौथा है संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष। जब हम भारतीय संविधान को पढ़ते हैं तो उसमें नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी, दूसरा मुख्य चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमीशन कमिश्नर और चौथे संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, इन तीनों का कार्यकाल निश्चित होता है। लेकिन प्रधानमंत्री का कोई भी कार्यकाल निश्चित नहीं होता है संविधान के अनुसार। वह बहुमत दल का नेता होता है और जब तक उसे सदन में बहुमत होता है तब तक वह प्रधानमंत्री के पद पर रहता है। सदन में बहुमत खोने के बाद वह प्रधानमंत्री के पद पर नहीं रहता है। यानी कि यहाँ पर विकल्प ग, प्रधानमंत्री को संवैधानिक सुरक्षा उपाय प्राप्त नहीं है। सातवां प्रश्न है, निम्न में से किस तारीख को योजना आयोग के स्थान पर राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान यानी कि नीति आयोग लाया गया था? इसके विकल्प हैं 1 जनवरी 2014, 1 जनवरी 2015, 15 अगस्त 2015, 26 जनवरी 2015। भारत में योजना आयोग को परिवर्तित कर एक नया आयोग नीति आयोग 1 जनवरी 2015 को आया था। योजना आयोग जो कि 15 मार्च 1950 से भारत में कार्य कर रहा था, लेकिन उसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को एक नया आयोग नीति आयोग बनाया गया है। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विषय को भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है? इसके विकल्प हैं पेयजल, पुस्तकालय, जानवरों के प्रति क्रूरता का निवारण, बाजार और मेले। जब हम भारतीय संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची की बात करते हैं, संविधान में वर्ष उन्नीस में तिहत्तरवां संविधान संशोधन करके ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और इस ग्यारहवीं अनुसूची के तहत इसमें उनतीस विषयों को रखा गया था, जिसमें पेयजल, पुस्तकालय, बाजार और मेले शामिल हैं, जो कि स्थानीय स्तर के विषय हैं। वहीं इसमें जानवरों के प्रति क्रूरता का निवारण शामिल नहीं है, यानी कि यहाँ पर विकल्प गौ जानवरों के प्रति क्रूरता का निवारण यह ग्यारहवीं अनुसूची का विषय नहीं है। नवा प्रश्न है, जाति नौकरशाही का वर्ग आधार है और यह उन लोगों के वर्ग संबंधन से उत्पन्न होता है जो नियंत्रणकारी स्थिति में हैं, यह वक्तव्य है। इसके विकल्प हैं F M Marx, Max Weber, P H Appleby, Karl Marx. यह कथन एफ एम मार्क्स का है। एफ एम मार्क्स के अनुसार जाति नौकरशाही का वर्ग आधार है और यह उन लोगों के वर्ग संबंधन से उत्पन्न होता है जो नियंत्रणकारी स्थिति में होते हैं। एफ एम मार्क्स ने नौकरशाही के चार प्रकार बताए हैं, जिनमें वह अभिभावक नौकरशाही, जाति नौकरशाही, संरक्षक नौकरशाही और गुणों पर आधारित नौकरशाही की बात करते हैं। इस प्रश्न की आप व्याख्या देख सकते हैं। एफ एम मार्क्स ने अभिभावक, जाति, संरक्षक और गुणों पर आधारित नौकरशाही की चर्चा की है। दसवां प्रश्न है, प्रशासन अब इतना विस्तृत है कि प्रशासन का दर्शन जीवन के दर्शन के निकट आ रहा है, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? इसके विकल्प हैं L D White, Marshall Dimock, Chester Barnard, Bilovi. इस प्रश्न का सही उत्तर है मार्शल डिमॉक। मार्शल डिमॉक ने कहा था कि प्रशासन अब इतना विस्तृत है कि प्रशासन का दर्शन जीवन के दर्शन के निकट आ रहा है। यहाँ पर विकल्प ख यह परिभाषा मार्शल डिमॉक के द्वारा दी गई है। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी उद्यमी सरकार की विशेषताओं के बारे में सही नहीं है? इसके विकल्प हैं, यह परिणाम उन्मुखी है, दूसरा है यह बाजार उन्मुखी है, तीसरा है यह नौकरशाही को बढ़ावा देती है, चौथा है यह उत्प्रेरक सरकार है। जब हम उद्यमी सरकार की बात करते हैं, उद्यमी सरकार परिणाम उन्मुखी होती है, यह बाजार उन्मुखी होती है, यह उत्प्रेरक सरकार है, लेकिन यह कभी भी नौकरशाही को बढ़ावा नहीं देती है। यहाँ पर विकल्प ग उद्यमी सरकार से संबंधित विशेषता नहीं है। बारहवां प्रश्न है, यह किसने लिखा है politics who gets what when how? इसके विकल्प हैं Harold D Lasswell, John Rawls, Karl Marx, David Easton. इसका सही उत्तर है Harold D Lasswell. Harold D Lasswell की पुस्तक है politics who gets what when how.
तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत यह मानता है कि लोक नीति के बारे में जनता निष्क्रिय, उदासीन एवं भ्रमित जानकारी रखती है? यानी कि हमें उस सिद्धांत की पहचान करनी है जो यह मानती है कि पब्लिक पॉलिसी, लोक नीति के बारे में जनता का जो व्यवहार होता है वह निष्क्रिय होता है, उदासीन होता है और उन्हें भ्रमित जानकारी होती है। इसके विकल्प हैं समूह सिद्धांत, खेल सिद्धांत, अभिजात सिद्धांत, संस्थागत सिद्धांत। इसका सही उत्तर है अभिजात सिद्धांत, यानी कि अभिजन थ्योरी यह मानती है कि लोक नीतियों के बारे में जनता निष्क्रिय, उदासीन और भ्रमित जानकारी रखती है। चौदहवां प्रश्न है, नवीन लोक प्रशासन, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन किसका समर्थन नहीं करता है? इसके विकल्प हैं ग्राहक केंद्रित, सामाजिक समता, प्रासंगिकता, प्रशासन में संरचनात्मक परिवर्तन। जब हम नवीन लोक प्रशासन की बात करते हैं तो इसमें यह ग्राहक केंद्रित, सामाजिक समता और प्रासंगिकता पर आधारित होता है, मूल्यों पर आधारित होता है, लेकिन इसमें प्रशा-, प्रशासन के संरचनात्मक परिवर्तन की बात नहीं की जाती है। यानी कि नवीन लोक प्रशासन की जो विशेषताएं हैं कि यह ग्राहक केंद्रित है, सामाजिक समता पर आधारित है, प्रासंगिकता है, लेकिन इसमें प्रशासन में संरचनात्मक, संरचनात्मक परिवर्तन शामिल नहीं होता है। पंद्रहवां प्रश्न है, संविधान प्राकल्पित व्यय के लिए अग्रिम निधि उपलब्ध कराने की अनुमति देता है जो अंततः विनियोजन विधेयक का भाग बनता है। इसे निम्नांकित में से क्या कहा जाता है? इसके विकल्प हैं प्रत्यानुदान, दूसरा है लेखानुदान, तीसरा है संचित निधि, चौथा है करारोपण। जब हम अग्रिम निधि की बात करते हैं तो अग्रिम निधि उपलब्ध कराने की जो अनुमति होती है प्राकल्पित व्यय से, उसे हम वोट ऑन अकाउंट यानी कि लेखानुदान कहते हैं। जब बजट पारित नहीं होता है तो अग्रिम खर्च के लिए हम जो अनुदान लेते हैं उसे हम लेखानुदान कहते हैं। यह कुल अनुदान के लगभग एक बट्टा छह भाग होता है। यहाँ पर विकल्प ख लेखानुदान अग्रिम निधि है, जिसे बाद में विनियोजन विधेयक बनता है। सोलहवां प्रश्न है, उन्नीसवीं सदी के अमेरिका में प्रशासन में सुधारों के लिए सैद्धांतिक आधार प्रदान करने वाला सिद्धांत निम्न में से किसके द्वारा किया गया? इसके विकल्प हैं M P Follett, Elton Mayo, F W Taylor, Woodrow Wilson. उन्नीसवीं सदी में अमेरिका में प्रशासन के सुधारों के लिए जो सैद्धांतिक आधार प्रदान किया था वह वुडरो विल्सन के द्वारा किया गया था। हम जानते हैं कि वुडरो विल्सन को लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है। उनके द्वारा जो प्रशासन में सुधारों के लिए सिद्धांत दिए गए थे उनसे कहीं ना कहीं लोक प्रशासन की नींव पड़ी थी।
सत्रहवां प्रश्न है, प्रतिनिधिक नौकरशाही की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? इसके विकल्प हैं Robert Merton, Hermann Finer, Donald J Kingsley, F M Marks. प्रतिनिधिक नौकरशाही की अवधारणा का प्रतिपादन डोनाल्ड जे किंग्सले ने की थी। यहाँ पर विकल्प ग डोनाल्ड जे किंग्सले सही उत्तर है। अठारहवां प्रश्न है, संघ और राज्यों के लेखों की लेखा परीक्षा यानी कि ऑडिट निम्नलिखित में से किसके विषय के अधीन है? इसके विकल्प हैं संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, अवशेष शक्तियां। इसका सही उत्तर है संघ सूची। संघ और राज्यों के लेखों की जो लेखा परीक्षा होती है वह संघ सूची का विषय है। उन्नीसवां प्रश्न है, पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य का सुधार करने का राज्य का दायित्व भारत के संविधान के किस उपबंध के अंतर्गत आते हैं? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद 45, दूसरा है अनुच्छेद सैंतालीस, तीसरा है अनुच्छेद छियालीस, चौथा अनुच्छेद अड़तालीस। भारतीय संविधान का अनुच्छेद सैंतालीस यह कहता है कि पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा करना, लोक स्वास्थ्य को सुधार करना राज्य का दायित्व है। यह भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है। वहीं जब हम अनुच्छेद छियालीस की बात कर, पैंतालीस की बात करते हैं तो अनुच्छेद पैंतालीस जीरो से लेकर छह साल तक के बच्चों की शिक्षा की बात करता है। अनुच्छेद छियालीस जो पिछड़ा वर्ग है उसके उत्थान की बात करता है। अनुच्छेद अड़तालीस दुधारू पशु और पर्यावरण से संबंधित अनुच्छेद है। बीसवां प्रश्न है, नीति आयोग है। इसके विकल्प हैं एक स्टाफ अभिकरण, दूसरा है एक लाइन अभिकरण, तीसरा है एक सहायक अभिकरण, चौथा है एक संवैधानिक अभिकरण। नीति आयोग एक स्टाफ एजेंसी यानी कि स्टाफ अभिकरण है। इक्कीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जुलाई 1944 में आयोजित ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का परिणाम नहीं है? 1944 में जो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन हुआ था उसका कौन सा परिणाम नहीं है, हमें बताना है। पहला, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन करने हेतु करारनामा, यह बिल्कुल सही है। 1944 में जो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन हुआ था उसके बाद आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का गठन हुआ था। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक का गठन करने हेतु करारनामा, आईबीआरडी यानी कि international reconstruction and development bank, जिसे अब हम विश्व बैंक कहते हैं, तो विश्व बैंक और आईएमएफ ये दोनों ही ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के परिणाम रहे हैं। जब हम तीसरे विकल्प को देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए सिफारिशें, यह भी बिल्कुल सही है।
जब हम चौथे विकल्प को देखते हैं, आगामी वर्षों में विश्व व्यापार संगठन का गठन किए जाने हेतु प्रस्ताव की सिफारिशें की गई, यह गलत है। यानी कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में कहीं पर भी विश्व व्यापार संगठन वाली बात नहीं थी, क्योंकि जब हम विश्व व्यापार से संबंधित उस समय की संस्था की बात करते हैं तो उन्नीस सौ सैंतालीस में गेट की स्थापना हुई थी, लेकिन विश्व व्यापार संगठन 1 जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे को बनाया गया था। यहाँ पर पहले तीन विकल्प यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन करने हेतु करारनामा, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक का गठन करने हेतु करारनामा और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए सिफारिशें, ये तीनों ही ब्रेटन वुड्स के परिणाम थे और विश्व व्यापार संगठन उसका परिणाम नहीं था। बाईसवां कथन है, बाईसवां कथन और कारण से संबंधित प्रश्न है। कथन है, कांग्रेस के दोनों सदन स्थित और अधिकार में समान है, लेकिन सीनेट अधिक प्रतिष्ठित सदन है। इसका कारण दिया है, सीनेट को कार्यपालिका नियुक्तियों तथा न्यायिक मनोनयन को पुष्ट करने तथा संधियों का अनुमोदन करने का संवैधानिक अधिकार है। जब हम कांग्रेस की बात करते हैं तो कांग्रेस अमेरिका का, अमेरिका की संसद है, जिसके दो सदन हैं, एक प्रतिनिधि सभा, दूसरी सीनेट। सीनेट में प्रत्येक राज्य से दो सदस्य चुनकर आते हैं। कांग्रेस में कहा जाता है कि सीनेट प्रतिष्ठित सदन है और भले ही कांग्रेस के दोनों सदनों को बराबर की स्थिति है, समान है, लेकिन सीनेट की प्रतिष्ठा उससे अधिक है। यानी कि यहाँ पर कथन बिल्कुल सही दिया है, कथन सही है, क्योंकि सीनेट को कार्यपालिका नियुक्तियों तथा न्यायिक मनोनयन को पुष्ट करने तथा संधियों का अनुमोदन करने का संवैधानिक अधिकार है। यहाँ पर कारण भी सही है, कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की स्पष्ट व्याख्या कर रहा है। इसे हम सीनेट का शिष्टाचार भी कहते हैं, क्योंकि सीनेट को कार्यपालिका नियुक्तियों, न्यायिक मनोनयन को पुष्ट करने और संधियों को अनुमोदन करने का संवैधानिक अधिकार है। इसे ही सीनेट का शिष्टाचार भी कहा जाता है। इस तरह से यहाँ पर विकल्प को ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है, सही विकल्प है। तेईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से जेम्स डी मुने ने किसे संगठन का प्रथम सिद्धांत कहा है? इसके विकल्प हैं पद सोपान, समन्वय, प्रत्यायोजन, पर्यवेक्षण। जेम्स डी मुने ने कहा कि जो समन्वय है, कोऑर्डिनेशन है, वह संगठन का प्रथम सिद्धांत है। यहाँ पर विकल्प ख समन्वय सही उत्तर है। चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व व्यापार संगठन से संबद्ध नहीं है? यानी कि 1 जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे को जो डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी, उससे कौन सी चीज संबंधित नहीं है? पहला है उरुग्वे राउंड, दूसरा है ब्रेटन वुड प्रणाली, तीसरा है दोहा विकास कार्यसूची, तीसरा है, चौथा है सीमा शुल्क एवं व्यापार संबंधी सामान्य करार। डब्ल्यूटीओ से जो संबंधित इसमें धारणा दी है उरुग्वे राउंड, दोहा विकास कार्यसूची, सीमा शुल्क एवं व्यापार संबंधी सामान्य करार हैं, उससे ब्रेटन वुड प्रणाली संबंधित नहीं है। इस पर हम चर्चा पहले ही कर चुके हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन आईएमएफ का कार्य है? यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का कौन सा कार्य है, हमें बताना है। इसके विकल्प हैं, पहला है वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, दूसरा है वित्तीय स्थायित्व को कायम करना, तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को आसान बनाना, चौथा है उपरोक्त सभी। आईएमएफ का जो काम है वह है मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, वित्तीय स्थायित्व को कायम करना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को आसान बनाना। इस तरह से यहाँ पर विकल्प घ उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है। आज के इस प्रश्न पत्र के पहले भाग में हमने एक से लेकर 25 तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। इसके दूसरे भाग में हम 26 से लेकर 50 तक के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।